नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है चैनल MISSION MARKETING में और मैं आपका होस्ट नरेश। देखिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं hot air fumigation. Hot air fumigation जो है एक ऐसी पद्धति है जो गर्म हवा यानी कि किसी हवा का टेम्परेचर इतना अधिक कर दिया जाए कि उससे कीट को मारा जा सके, तो ये भी एक पद्धति है और इससे भी fumigation किया जाता है। पूरा डिटेल में जानने के लिए मेरे साथ इस वीडियो में आप बने रहिए, हम पूरी जानकारी डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक शेयर कर दीजिए, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आइए सीखते हैं कुछ नया। जब हॉट एयर यानी कि गर्म हवा की बात आती है तो नेचुरली हमारे देश में तीन चार महीने तो गर्मी का भयंकर प्रकोप रहता ही है, लेकिन वो गर्मी नेचुरल सोर्स से उत्पन्न होती है। और जब हमें कोई ट्रीटमेंट करना है, कोई fumigation करना है, तो वहाँ बात आती है एनक्लोज़र की। एनक्लोज़र मतलब कृत्रिम रूप से वहाँ ऐसा स्ट्रक्चर तैयार कर देना जो आपके द्वारा प्रदान की गई गर्म हवाओं को संरक्षित रखे और कुछ निर्धारित समय के लिए उस वातावरण को वहाँ मेंटेन कर दे, ताकि जो भी जीवन वहाँ सर्वाइवल कर रहा है वो सर्वाइवल न कर सके। कुछ देशों में ऐसी पद्धतियाँ हैं और उन्होंने जो है hot air treatment को डेवलप कर लिया है। Hot air treatment में आपको जिस पदार्थ का या फिर जिस आइटम का, जिस अनाज का, जिस वुडन का या फिर किसी पर्टिकुलर आपको वस्तु का fumigation करना होता है, तो सबसे पहले वहाँ एक आर्टिफिशियल रूप से एनक्लोजर तैयार किया जाता है। जैसे कि आप एएलपी fumigation में या एमबीआर fumigation के समय तिरपाल लगा करके और वो एनक्लोजर तैयार करते हैं एयर टाइट की उससे गैस बाहर ना जाए, सेम वैसे ही आपको वो करना होता है। उसके लिए आपको कुछ विशेष तरीके के मटेरियल का इस्तेमाल करना होता है जहाँ से आपकी हॉट एयर बाहर न निकले, और फिर कुछ मशीनों के द्वारा हॉट एयर को उत्पन्न करके वहाँ के टेम्परेचर को प्रभावित किया जाता है। और नॉर्मली जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस के आसपास तक वहाँ तापमान को पहुँचा दिया जाता है।
ऐसा करते समय बार-बार जो है उसको चेक भी करना होता है कि कितना टेम्परेचर हुआ है और कितने समय के लिए हुआ है। ऐसा नहीं है कि वो जो 100 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर वहाँ मेंटेन हुआ है उसको आपको हमेशा 100 डिग्री ही करना है। आपको हमेशा ये देखना है कि जो एनक्लोजर में रखी गई वस्तु है और जो आपका एनक्लोजर है वो कितने डिग्री सेल्सियस तक झेल सकता है, क्योंकि अमूमन जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो पैंसठ छियासठ डिग्री तक काम आसानी से कर लेते हैं, उतनी गर्मी में उतनी हीट में वो जीवित रह पाते हैं। यानी कि मैं ये कहूँगा कि जो भी आपका ऑब्जेक्ट वहाँ रखा हुआ है उसको कितनी हीट देनी है, कहीं ऐसा ना हो कि आप उसमें इतना टेम्परेचर उत्पन्न कर दें कि आपका जो टारगेट है वही मेल्ट हो जाए। हॉट एयर देनी है, एक सीमित समय के लिए देनी है। आपको हॉट एयर का कितनी मात्रा और कितने सेल्सियस डिग्री उसको देनी होगी ये डिपेंड करेगा वहाँ पे किस आपको इंसेक्ट को किल करना है, किस तरीके का आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं। जनरली hot air treatment ज़्यादातर वुडन वर्क पे किया जाता है। और भी बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे होता है, बैक्टीरियाज को किल करने के लिए भी hot air treatment होते हैं और वो डिपेंड करता है आपकी केस टू केस स्टडी पे कि किस इंसेक्ट को कितना टेम्परेचर कितने समय के लिए देना है। हालांकि इंडिया में ये पद्धति ना के बराबर काम करती है क्योंकि यहाँ पे इस तरीके का सिस्टम अभी डेवलप नहीं किया गया है और इस पे रिसर्च विदेशों में अधिक चल रही है। ये एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जहाँ हॉट एयर टेक्नोलॉजी के माध्यम से होता है, लेकिन इंडिया में इसका लाइसेंस यदि आपको चाहिए hot air treatment के लिए तो उसकी भी प्रक्रिया वही है जैसे NSPM 22 की प्रक्रिया को हमने बताया था। सेम डिपार्टमेंट से सेम तरीके से आपको डॉक्यूमेंट कलेक्ट करके और वहाँ प्रोसेस करना होगा, वहाँ से आपको hot air treatment का लाइसेंस मिल जाएगा। कुछ देशों में जब कोई चीज़ एक्सपोर्ट होती है तो वहाँ hot air treatment का सर्टिफिकेट उतना ही वैलिड होता है जितना कि मिथाइल ब्रोमाइड का। और मिथाइल ब्रोमाइड जो है वो नेचुरल तरीके से बहुत नुकसानदायक गैस है। अगली वीडियो में हम इसका डिस्कशन करेंगे कि मिथाइल ब्रोमाइड से किस तरीके से आप fumigation कर सकते हो, कब और कहाँ कैसे कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।